दोस्तो में राजिन्तीवारी आप सबी लोगों का मेरे शिलंज जोतिश मंतर में हार दिक स्वागत करता हूं जिसे कि आप सभी को पता है कि आने वाली 6 तारिक यानिंगी 6 अप्रेल से चेत्र नवरातर शुरू होने जा रहे हैं तो चेत्र नवरात्र में या किसी भी नवरात्र में घट की स्थापना करने का बहुत ही महत्व होता है तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि घट की स्थापना का क्या महत्व है घट की स्थापना के से की जाती है और सबसे जरूरी कि घट की स्थापना करने का शुब महुर्द क्या है यानि कि हमें घट की स्थापना कव करनी है तो इन सबी विश्यों पर आज हम चर्चा करेंगे क्या आपको पता है कि साल भर में चार नवरातर आते हैं शायद नहीं, अक्सर लोग जो हैं, वो दो ही नवरातर को जादे तर जानते हैं, या उनने उनके बारे में सुन रखा है, एक तो कुमार का और दूसरा चेतर मास का, यह जादे तर फेमस हैं, इन्ही दो को जादे तर लोग जानते हैं, लेकि दो नवरातर और हैं, जिनको आगमास में आता है इनको गुप्त नवरातर गयते हैं अब हम यह जानते हैं कि घट स्थापना क्यों की जाती है इसके पीछे की क्या मानिता है तो जो सबसे पहली मानिता यह है कि हमारे हिंदू संस्कृति में या हिंदू धर्म में कोई भी पूजा पार्ट करने से पहले या सुक सम्रद्धी एश्वरे देने वाला मंगल करी माना जाता है इस कारण से इन नो दिनों में घट की स्थापना करके हम इन सबी जो देवी देवता है उनका आवान करते हैं ताकि हमारे घर में जो आवान्चिस शक्तियां है या जो नेगटिव एनरजी है तो उनका नाश क जा सके इस कारण से हम घट की स्थापना करते हैं तीसरी मानिता यह है कि घट का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है मन तो हम हमारे मन को इन नो दिनों में माभगवति की चर्णों में स्थापित करते हैं ताकि हम हमारे मन करम बचन से शुद रहें वानी से शुद रहे हमारे दोरा किसी प्रकार का कोई अनिश्ट नहीं हो, किसी प्रकार का कोई बुरा नहीं हो, इस कारण से हम घट की स्थापना करते हैं तो घट की स्थापना करने के पीछे ये मानिता है, हम ये जानते हैं कि घट की स्थापना की सही बिधी क्या है इसके लिए अब क्या करेंगे कि सबसे पहले एक पात्र लेंगे किसका एक तावे का एक पात्र लेंगे उस तावे के पात्र को अच्छे से धोका फिर उसमें एक स्वास्तिक बनाएंगे स्वास्तिक बनाने के बाद उसको जल से भर देंगे फिर उस जल में आप थोड़े से अक्षत कुमकुम हल्दी की गाठ दुर्वा फूल और सिक्का ये सभी चीज़ के इंदर डालेंगे फिर उसमें आजू बाजू आम के पत्ते लगाएंगे आम के पत्ते लगाके उसके उपर नारियल रख देंगे अब ये बन गया है कलश इसकी स्थापना करने के लिए आप यहाँ पर भी मा भगवती का चित्र रखते हैं उसके जो राइट हैं राइट हैं में आप क्या करेंगे थोड़ा सा चावल या फिर चावल ले सकते हैं तो चावल ले लीजे या फिर गेहूं भी ले सकते हैं आप गेहूं के उपर उस कलश को स्थापित कर दीजे तो ये है कलश को इस्थापित करने की सही भी दी अब हम यह जानते हैं कि कलश इस्थापित करने का शुब महुर्थ क्या है तो पहला महुर्थ तो रहेगा सुबह 8 बच कर 1 मिनिट से 9 बजे तक दूसरा महुर्थ रहेगा 12 बच के 15 मिनिट से 1 बच कर 5 मिनिट तक तीसरा मौर्द दो बचकर दो पर बाल दो बचकर 32 मिट से 5 बचकर 26 मिट तक और चोथा मौर्द रहेगा 6 बचकर याने शाम को 6 बचकर 54 मिट से 8 बचकर 20 मिट पर इन चारों मौर्द में से किसी भी टाइम आप घट की स्थापना कर सकते हो लेकिन क्योंकि अभीजीत मौर्द को सबसे उत्तम मौर्द माना जाता है इसलिए अगर आप अभीजीत मौर्द में घट की स्थापना करते हो तो वो जादे अच्छा रहता है और अभीजीत मौर्द कब रहेगा 12 बचके दो पहर 12 बचके 15 मिट से 1 बचकर 5 मिट तक तो इस बीच में अगर आप घट की स्थापना करते हो तो उसका विशेश फल मिलता है तो केसे लागा आपको ये वीडियो और इसमिदी की जान करी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज देसे लाइक कीजे शेर कीजे और मेरे से 1 जोतिश मंदर को सब्सक्राइब कीजे आज लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नए भी शेक के साथ तब तक मुझे दीजे आ गया और आपके ये खुश चाहिए